Hello learners, welcome to your YouTube channel. अगर आप भी बी फार्मा कोर्स कर रहे हैं AKTU से और 2017, 18, 18, 19 में एनरोल हुए थे तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। NPTY होने के बावजूद भी अब आप थर्ड ईयर में प्रमोट हो सकते हैं अगर आप 17, 18, 18, 19 सेशन में एनरोल हुए थे। जी हाँ, PCI ने AKTU को लेटर लिखकर ये इन्फॉर्मेशन दी है कि 2017, 18 और 18, 19 में अगर आप एनरोल हुए हैं बी फार्मा कोर्स में और आपका फर्स्ट ईयर में कैरी ओवर होने की वजह से NPTY था तो अब आपको प्रमोट कर दिया जाएगा थर्ड ईयर में। क्यों? क्योंकि आपको चांसेस कैरी ओवर क्लियर करने के लिए उतने नहीं मिले थे। तो इसलिए अगर 2017, 18, 18, 19 में बी फार्मा में आपने एडमिशन लिया था और फर्स्ट ईयर में कैरी ओवर होने की वजह से आप थर्ड ईयर में प्रमोट नहीं हो पा रहे थे तो अब आप प्रमोट कर दिए जाएंगे। और वहीं पे आपको थर्ड ईयर से फोर्थ ईयर में प्रमोट होने के लिए थर्ड ईयर के किसी एक सेमेस्टर को पूरी तरह से कंप्लीट करना होगा, उतने क्रेडिट लाने होंगे, या फिर आपको दोनों दोनों सेमेस्टर में जो भी मिनिमम क्रेडिट होगा उतने क्रेडिट आपको दोनों मिला के लाने होंगे, तभी आप फोर्थ ईयर में प्रमोट होंगे। तो ये लेटर AKTU ने जारी किया है आज 5 अगस्त 2019 को, और इसमें उन्होंने साफ साफ बताया है कि 17, 18, 18, 19 में अपीयर होने वाले स्टूडेंट्स जो कि फर्स्ट ईयर में कैरी ओवर होने की वजह से नहीं हो पा रहे थे प्रमोट, उनको थर्ड ईयर में प्रमोट कर दिया जाएगा। वहीं पे फोर्थ ईयर में तभी प्रमोट होंगे जब थर्ड ईयर के किसी एक सेमेस्टर को पूरी तरह से पास करेंगे या फिर जो भी मिनिमम क्रेडिट का होगा उतने क्रेडिट उनको लाने होंगे। और यहीं पे साफ साफ दूसरी चीज़ उन्होंने ये मेंशन की है, पॉइंट ई आप देखेंगे तो from the session 2019-20 all B pharma students admitted shall be completely govern by the new PCR rule, यानी कि 17, 18, 18, 19 के लिए ही ये रूल है। 19-20 से एडमिशन होने वाले स्टूडेंट्स को सेम रूल फिर से फॉलो होगा, यानी कि NPTY rule दोबारा लागू हो जाएगा 2019-20 सेशन से। बट 2019-20 सेशन से ये फैसिलिटी आपको मिलेगी कि जो पेपर है उसको क्लियर करने के लिए आपको 4 और 3 चांस मिलेगा, यानी कि अगर फर्स्ट सेमेस्टर में आपको बैक आ जाता है तो उस बैक को क्लियर करने के लिए आपके पास 3 चांस और रहेंगे। वहीं पे अगर आप सेकंड सेमेस्टर में बैक ले आते हैं तो उसको क्लियर करने के लिए आपको 2 चांस और एक्स्ट्रा मिलेगा। तो फिलहाल के लिए 17, 18, 18, 19 में इनरोल हुए स्टूडेंट्स जिनका कैरी ओवर था फर्स्ट ईयर में और जिसकी वजह से वो थर्ड ईयर में प्रमोट नहीं हो पाए थे, उनके लिए गुड न्यूज़ है कि अब वो प्रमोट कर दिए जाएंगे। तो wish you all the best, keep watching, subscribe the channel for more videos. Thank you.